अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आपका Shizatime में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, बिल्कुल ठीक हूँ। और आज का व्लॉग मैं अपना शाम से स्टार्ट कर रही हूँ और ये देखिए, ये मैं छत पे चढ़ी थी और यहाँ से मैंने इस व्यू को शूट किया और ये बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे मैं कहीं, कहाँ मैं आ गई हूँ। इतना प्यारा यहाँ का व्यू लग रहा था। तो उसी के साथ मैंने सोचा क्यों ना फटाफट से समोसा बना लेते हैं। और उसके लिए यहाँ पे हम लोग ने लिया है मैदा, उसमें थोड़ी सी अजवाइन डाला है, नमक डाला है और उसको आप घी डालडा दोनों चीज़ से आप गूंद सकते हो और आपको नॉर्मल वाटर लेना है उसके लिए। और यहाँ पे हम लोग को अपने आलू बॉईल करने थे, आलू बॉईल हो चुके थे, बस मैं फटाफट से छील के उसको रखने वाली थी। और आगे की इंग्रेडिएंट्स हम अपनी देखते हैं कि हमने उसमें क्या क्या ऐड किया। तो यहाँ हमारे आलू बॉईल हो गए थे, अब हम उसमें थोड़ा सा नमक और रेड चिली पाउडर ऐड करके उसको अच्छे से मैश कर लिया हम लोग ने। जो छोटे छोटे पार्टिकल्स आप लोग अच्छे से मैश कर लीजिए ताकि वो एकदम स्मूथ सा एक टेक्सचर आ जाए उसमें। सो ये देखिए यहाँ पे ये हमारा एकदम हो गया है, अच्छे से मैश हो गया है। और चलिए हम लोग देखते हैं कि हम लोग को इसके लिए और क्या क्या लेना है। तो यहाँ पे हमने प्याज लिया और उसको मैं जल्दी जल्दी फटाफट कट कर लूँगी। बस सिर्फ हम लोग को इसमें प्याज डालना है क्योंकि समोसे के अंदर फिलिंग के लिए उसमें सिर्फ प्याज डाल लीजिए, मूंगफली का दाना डाल लीजिए, मटर पनीर, ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें पड़ती है, बट यहाँ पे मैंने प्याज लिया है थोड़ा सा। यहाँ पे मैं पीनट्स भी ले रही हूँ और भी चीज़ें देखते हैं क्या क्या हम लोग इसमें ले रहे हैं। तभी इसके साथ में यहाँ पे थोड़ी सी धनिया की पत्ती भी इसमें काट लूँगी क्योंकि अच्छी लगती है उसकी स्मेल ना, तो इस वजह से। तो यहाँ पे बस फटाफट से मैंने इसमें धनिया की पत्ती भी काट ली है और अब हम इसको जल्दी से अच्छे से मैश कर लेंगे और हम अपनी सारी इंग्रेडिएंट देखेंगे कि हमको हमारे अंदर की फिलिंग को किस तरह रेडी करना है। और गाँव में इतना मज़ा आ रहा है, जाड़ा तो बहुत ज़्यादा है और यहाँ डेली बहुत मज़ा आता है, मतलब घूमो शाम में ये वो, मतलब बहुत अच्छी अच्छी जगह। यहाँ पे देखिए हम लोग ने करी लीव्स ली थी, पीनट था, धनिया पाउडर था और इसी के साथ साथ हम लोग इसमें एक ग्रीन चिली भी ऐड कर लेंगे ताकि थोड़ा स्पाइसी हो जाए अंदर की फिलिंग इसकी। और अब हम लोग स्टार्ट करते हैं इसको भरता बघाड़ना। सो इसमें अब हम लोग ने थोड़ा सा सरसों डाला है, सरसों सीड। अब हम इसमें डालेंगे हमारी अनियन जो थी, अनियन को अच्छे से ब्राउन होने देंगे। उसके बाद हम इसमें हमारी नेक्स्ट चीज़ ऐड करेंगे। अब हम लोग इसमें हमारा जो करी लीव है उसको ऐड करेंगे। करी लीव मेरा फेवरेट है। मैं सोचती हूँ कि मैं ऐसे हर चीज़, मैं जब भी दाल वाल बघारती हूँ सांभर स्टाइल, तो मैं ज़रूर उसमें करी लीव्स डाल देती हूँ। और ये देखिए यहाँ पे हमने पीनट्स क्या मौसम की वजह से थोड़ा सा फीवर और टॉन्सिल हो गया है, सो उसको आप लोग अवॉइड करिएगा। और उसके वजह से मैं क्लियरली थोड़ा बोल नहीं पा रही हूँ, पर मैं दिखा रही हूँ आपको। सो यहाँ पे देखिए हम लोग ने पीनट, अनियन, करी लीव्स और थोड़ा सा धनिया पाउडर इसमें ऐड कर दिया। और आपको ध्यान रहे कि नमक आपने अपने बेस में ऑलरेडी डाल रखा है।
सो, अब हम लोग को बस इसमें जब अच्छे से बस ये भुन जाएगा तो हम लोग को इसमें हमारा भरता ऐड कर देना है और दूसरी तरफ़ हमारी खाला जान जो थी वो टी भी बना रही थी। और शाम के टाइम समोसा टी और इतना अच्छा व्यू मज़ा ही आ जाएगा। टी बन चुकी थी समोसे का वेट हो रहा था और यहाँ पे हमारे जो सारे आलू थे उसको हम लोग ने अब इसमें डाल के अब इसको अच्छे से चला लेना है। सो बस यहाँ पे इसको अच्छे से मैश कर लिया हम लोग ने। तो अब देखते हैं हमें नेक्स्ट चीज़ क्या करनी है। इसको अच्छे से हम लोग पहले मैश कर लेंगे और फ़र्स्ट टाइम मैंने ट्राई किया बट इट ओके क्योंकि जानते हैं मतलब फ़र्स्ट टाइम कुछ भी ट्राई करो तो वो उस तरह प्रॉपरली नहीं हो पाती बट मेरा ये माइंड रहता है कि मैं सारी चीज़ें ट्राई करूँ क्योंकि I love to cooking और मुझे कुकिंग करना बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए मैं आप लोग के साथ सारी वीडियो कुकिंग के लेती, लेके आती रहती हूँ और इंशाल्लाह बिल्कुल लेके आती रहूँगी। मैं जो भी न्यू रेसिपी अपलोड करूँगी, मैं ज़रूर आप लोग के साथ उसे शेयर करूँगी because मुझे सारी चीज़ें बनाना बहुत अच्छा लगता है, चाहे आप चाइनीज़ ले लो, चाहे आप इंडियन ले लो, चाहे आप जैसी भी डिश ले लो, सब मुझे पसंद है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग को किस चीज़ की रेसिपी चाहिए, इंशाल्लाह मैं ज़रूर दूँगी। और वैसे भी अभी हमारे यहाँ शादी होने वाली है तो उसके भी आप लोग को सारे व्लॉग मिलेंगे इंशाल्लाह, सारे सारे सारे। और आप लोग को पता चलेगा हमारे यहाँ शादी कैसी होती है। तो ये देखिए अब हम लोग इसको बेल रहे हैं, जो हम लोग ने हमारा बेस तैयार किया था। आप इसको खुश्की भी लगा के बेल सकते हैं और ऑयल भी लगा के। सो अब हम लोग को पहले इसको अच्छे से गोल बेल लेना है। और उसके बाद जब ये हमारा अच्छे से ज़्यादा इसको थिक मत वो करिएगा मतलब थिन रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक नहीं रहना चाहिए। सो यहाँ पे अब हम लोग इसको देखते हैं कि हम लोग को इसको बेल के उसके बाद बीच से कट करना और ये देखिए कुछ इस तरह का शेप देना है। हाँ तो ये हमारा शेप हो गया समोसे का। अब इसके अंदर हमको हमारी फिलिंग ऐड करनी है, जो हमारी फिलिंग थी इसमें।
जो अपने फीलिंग।
ट्राई कर रही हूँ मैं बट मुझसे हो नहीं पा रहा, लेकिन मैं फिर भी करूँगी बिकॉज़ मुझे पसंद है। <laughs> ये देखिए, माशाल्लाह कितना अच्छा लग रहा है, इसकी फीलिंग भी बहुत अच्छी लग रही है। और अभी इसको ये देखिए, हम लोग को इसको ऐसे अच्छे से दबा देना है ताकि हमारी फिलिंग बाहर ना निकले। और ये देखिए, हमारे समोसे बन के तीन चार समोसे बन के रेडी हैं। अब इसको हम लोग को फ्राई करना है। आया है शेप बट उस तरह नहीं आया, बट फिर भी ट्राई तो करना चाहिए ना। सो ये देखिए, अब हम लोग जल्दी से इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करके इसको जल्दी जल्दी से निकालेंगे क्योंकि हम लोग को बहुत ढेर सारे समोसे बनाने हैं। और मीडियम फ्लेम पे इसको हम लोग को तलना है, फ्राई करना है। ये देखिए माशाल्लाह इतने क्रिस्पी समोसे हम लोग के बने थे और बहुत टेस्टी भी थे। ये देखिए आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा। और मैंने शाम शाम के समोसे टी के साथ इंजॉय किया। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप उसे लाइक।